आज WAHAB RIAZ के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। WAHab RIAZ कह रहा है कि वो cricket में वापस आना चाहता है क्योंकि वो पाकिस्तान को 2023 के वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट करना चाहता है जो कि इंडिया में होगा। WAHab RIAZ ये बात इसलिए कर रहा है क्योंकि WAHab RIAZ Pakistan के लिए खेलना चाह रहा है ऑब्वियसली, लेकिन इसके पीछे बीपीएल के अंदर WAHab RIAZ की एक एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस है। सही है ना, 145 की स्पीड में वो बॉलिंग करा रहा है, नो डाउट बहुत बेहतरीन बॉलिंग करा रहा है। कहीं कहीं ज़ाहिर है बॉलर्स के साथ हो जाता है, उन पे छक्के भी पड़ते हैं, चौके भी पड़ते हैं, लेकिन एक बेनिफिट उसका ये भी है कि वो एक ऑलराउंडर भी है, कभी-कभी बैटिंग भी अच्छी कर लेता है। WAHab RIAZ पे आज क्यों बात कर रहा हूँ मैं, हर प्लेयर ही बोल सकता है ये बात कि वो वापस आना चाह रहा है cricket की दुनिया में, या वापस खेलना चाह रहा है, या लीग से हटके वो पाकिस्तान के लिए खेलना चाह रहा है। WAHab RIAZ की एक अनाउंसमेंट है कि WAHab RIAZ को पंजाब का स्पोर्ट्स मिनिस्टर बनाया जा रहा है। WAHab RIAZ को पंजाब का स्पोर्ट्स मिनिस्टर जब बनाया जाएगा तो ऑब्वियसली कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो आएगा, लेकिन ये जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है ये उसको परमानेंट नहीं दी जा रही, कोई साल भर के लिए नहीं आ रहा है ये स्पोर्ट्स मिनिस्टर के लिए, ये सिर्फ केयर टेकर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बनेगा। आ, क्या कहते हैं उसको, निगरां वज़ीर खेल, निगरां वज़ीर खेल बनेगा ये और फिर चला जाएगा चंद महीनों के लिए। लेकिन ये बात तो एक्सेप्शनली वेल सेडेड है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक शख्स जो कि मिनिस्टर होने के साथ साथ PSL भी खेलेगा, तो ऑब्वियसली ये एक मेन पॉइंट है। लेकिन WAHab RIAZ ज़ाहिर है एक चांस तो उसको मिलना चाहिए। PSL में अगर परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी तो ऑब्वियसली वो वर्ल्ड कप इंशाल्लाह खेलेगा। इसके साथ ही साथ एक बात मैं करना चाह रहा था कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के हवाले से कि WAHab RIAZ के ताल्लुकात बड़े ज़बरदस्त होंगे जो कि पंजाब मिनिस्ट्री उसको सौंपी गई। यार जब प्लेयर एक इंटरनेशनल लेवल पे cricket खेल रहा होता है पाकिस्तान के लिए, जब वो खेलेगा तो ताल्लुकात हो ही जाते हैं। हाँ, अगर उसका कोई मिनिस्टर है, कोई पुराना उसका मुस्लिम लीग नून में है, कोई अपना यार दोस्त है और फिर मिनिस्टर बनाया गया हो, फिर मैं कहूँ कि यार आ, या पीएमएलएन में है या पीएमएलक्यू में है या किसी भी सियासी जमात में, फिर मैं बोलूँ कि यार WAHab RIAZ को गलत मिनिस्ट्री दी गई है। लेकिन केयर टेकर मिनिस्ट्री है जो कि चंद महीनों के लिए होती है, कोई इतना इशू नहीं है इस पर। और ज़ाहिर है ताल्लुकात तो होते हैं, प्लेयर्स के होते हैं, हर किसी के होते हैं जब वो इंटरनेशनल लेवल पे खेलता है तो। लेकिन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से मुझे एक चीज़ और याद आई कि नजम सेठी का जो बेटा है अली सेठी, वो PSL का गाना नहीं गा रहा इस बार। वैसे पिछली बार भी नहीं गाया था उसने, लेकिन कहने का मतलब इस बार नजम सेठी का बेटा जो अली सेठी है वो गाना गाने के लिए तैयार था, लेकिन अचानक ये हुआ कि वो नहीं गा रहा, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बीच में आया और नजम सेठी ने कहा नहीं यार मेरी पोजीशन ऐसी है कि अब वो गाना ना गाए तो बेहतर है, अब किसी और सिंगर को चांस मिलना चाहिए। तो इसी के साथ साथ बस यही बात थी मेरी आज की। Thank you very much.